दोस्तों, अगर आप एक C S C V L E हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं, तो आप सभी के लिए ई डिस्ट्रिक्ट को लेकर बहुत बड़ा अपडेट निकल के आ चुका है। अगर आप सभी अपनी CSC आईडी के माध्यम से नया राशन कार्ड बनाना चाहते हैं, राशन कार्ड में संशोधन करना चाहते हैं और इसके साथ ही साथ इनकम सर्टिफिकेट बनाना चाहते हैं या जाति निवास प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं, तो यह वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाली है। अगर आप एक C S C V L E हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं और आप सभी CSC के माध्यम से ई डिस्ट्रिक्ट आईडी को लेना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ निकल के आ चुकी है और इसके ऊपर CSC का एक बहुत ही बड़ा अपडेट भी आ चुका है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, मैं आ चुका हूं CSC के ट्विटर अकाउंट पर, जहां पे CSC ई जीओवी के माध्यम से एक पोस्ट को ट्वीट करके साफ-साफ बताया गया है, अति महत्वपूर्ण सूचना, आप सभी वीएलई को सूचित किया जाता है कि राज्य के 40 जनपदों में ई डिस्ट्रिक्ट सेवा हेतु आईडी निःशुल्क जारी किया जाता है। यदि इसके बदले किसी के द्वारा पैसे की मांग करने की स्थिति में कदापि न दें तथा तत्काल जिला प्रबंधक समन्वयक समेत निम्नलिखित मोबाइल नंबर या व्हाट्सएप अथवा मेल पर सूचित करें। यहाँ पर आपको एक व्हाट्सएप नंबर दिखाई देगा, साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक ईमेल आईडी भी देखने को मिल रहा है। अगर आप एक C S C V L E हैं और आप सभी CSC के माध्यम से डिस्ट्रिक्ट आईडी लेना चाहते हैं और आपका CSC डीएम आपसे डिस्ट्रिक्ट आईडी देने के नाम पे आपसे पैसे की मांग करता है या CSC का कोई अन्य कर्मचारी आपकी CSC आईडी को अप्रूव करने के नाम पर आपसे पैसे की मांग करता है, तो उसकी कंप्लेंट आप इस पर कर सकते हैं। अब हम जान लेते हैं कि हम सभी किस प्रकार से CSC के माध्यम से ई डिस्ट्रिक्ट आईडी को ले सकते हैं और किस प्रकार से हम CSC के द्वारा नया राशन कार्ड बना पाएंगे, राशन कार्ड में संशोधन कर पाएंगे। CSC के माध्यम से ई डिस्ट्रिक्ट आईडी लेने के लिए आपको इस प्रकार से अपने क्रोम ब्राउज़र में एक नया टैब ओपन करना है और यहाँ पर आप सभी को सर्च कर लेना है। आप सभी को यहाँ पर इस प्रकार से सर्च कर लेना है CSC ई डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रेशन, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप सर्च करेंगे तो आप सभी के सामने इस प्रकार से एक लिंक आ जाएगा। सबसे ऊपर ही C S C cloud dot in, आपको C S C E district Uttar Pradesh का यह लिंक दिखाई देगा। आपको सिंपल से इस लिंक पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सभी इस लिंक पर क्लिक कर देंगे तो आप सभी के सामने इस प्रकार से डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से ई डिस्ट्रिक्ट का आईडी लेने हेतु रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से आप सभी किस प्रकार से अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और जिन लोगों को अभी तक आईडी नहीं मिली है और आईडी लेना चाहते हैं तो उसके लिए किस प्रकार से आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है, यहाँ से आप कौन-कौन से सर्टिफिकेट बना पाएंगे इसके बारे में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आप यहाँ पर इस प्रकार से तमाम सर्टिफिकेट्स बना सकते हैं और इसके साथ ही साथ नया राशन कार्ड बना पाएंगे, राशन कार्ड में संशोधन वगैरह का सारा काम आप यहाँ से कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा login with digital Seva connect. आपको login with digital Seva connect वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद ये आपकी CSC आईडी की परमिशन मांगेगा, तो आप यहाँ पे अपनी CSC आईडी की परमिशन को यस कर देंगे। इसके बाद आपकी CSC आईडी की डिटेल्स इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब इसे स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आप सभी के सामने इस प्रकार से न्यू रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा, पहला ऑप्शन है रूरल और सेकंड ऑप्शन है अर्बन। अगर आप गांव के वीएलई हैं, आपका जो सेंटर है गांव में है तो आप रूरल का सिलेक्शन करेंगे। अगर आपका CSC सेंटर अर्बन यानी कि शहर में है तो आपको अर्बन का सिलेक्शन करना है। यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है, मोबाइल नंबर और यहाँ पर ईमेल आईडी। ध्यान रहे आपको वही मोबाइल नंबर और वही ईमेल आईडी डालना है जो कि आपकी CSC आईडी में रजिस्टर्ड है। इसके बाद यहाँ पर जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है आप यहाँ से अपनी डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन करेंगे और यहाँ पर आप सभी को अपने ब्लॉक का चयन करना है। ग्राम पंचायत आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको अपना विलेज का सिलेक्शन करने के बाद फिर यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलता है, you are already registered with working e district service UP. क्या आप ऑलरेडी किसी और साइट के माध्यम से ई डिस्ट्रिक्ट में काम कर रहे हैं? अगर हाँ तो यस पे क्लिक करके उस आईडी को मेंशन करेंगे, अदरवाइज आपको नो पे क्लिक करके सबमिट करना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो ये आपको रिडायरेक्ट करेगा CSC पेमेंट पेज पे, जहाँ पे आपका एक रुपये अठारह पैसे का पेमेंट करेगा, जिसके बाद आपकी CSC ID registration successful apply हो जाएगा। अगर आपका यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट नहीं हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपके उस डिस्ट्रिक्ट में अभी कोई भी CSC का जो ई डिस्ट्रिक्ट की सर्विस है वह अवेलेबल नहीं है, यानी कि पहले से ही सभी लोगों के पास मौजूद है। तो जैसे ही आपके उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर किसी भी वीएलई की डिस्ट्रिक्ट आईडी बंद होगी तो तुरंत ही आपका यहाँ पर ई डिस्ट्रिक्ट ओपन हो जाएगा, जिसके बाद आपको सेलेक्ट करके तुरंत ही उसके लिए अप्लाई कर लेना है। और इसके बारे में आप अपने CSC डीएम से भी बात कर सकते हैं। अगर आपके उस एरिया में उस लोकेशन पे किसी व्यक्ति को ई डिस्ट्रिक्ट आईडी नहीं मिली है तो फिर आपको ई डिस्ट्रिक्ट आईडी प्रोवाइड कर दी जाएगा। अगर आप सभी राशन कार्ड की सर्विसेज में काम करना चाहते हैं और आप उत्तर प्रदेश की वीएलई हैं लेकिन आपके पास ई डिस्ट्रिक्ट आईडी नहीं है तो आप सभी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको हमारा व्हाट्सएप ग्रुप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप सभी उत्तर प्रदेश के अगर वीएलई हैं तो आप सभी हमसे नया राशन कार्ड अप्लाई करवा सकते हैं, राशन कार्ड में आप सभी संशोधन करवा सकते हैं और इसके साथ ही साथ आप सभी इनकम सर्टिफिकेट हो गया या आपका जो है कास्ट सर्टिफिकेट, इस प्रकार से जो तमाम ऐसे सर्टिफिकेट हैं वो भी आप हमसे बनवा सकते हैं। ई डिस्ट्रिक्ट के माध्यम से हम आपका अप्लाई कर देंगे। इस ग्रुप में सिर्फ मैं उन्हीं वीएलई की मदद करना चाहता हूँ जिनके पास ई डिस्ट्रिक्ट आईडी नहीं है और उनके पास कस्टमर आते हैं राशन कार्ड बनवाने के लिए, राशन कार्ड में संशोधन करवाने के लिए या फिर इनकम सर्टिफिकेट वगैरह बनवाने आते हैं। तो ऐसे में आपकी मैं हेल्प कर सकता हूँ आपकी उन सभी कस्टमर्स का मैं काम कर सकता हूँ। इसके लिए आपको मुझे कांटेक्ट करना होगा। हमारा जो ग्रुप का लिंक है आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जैसे ही आपको CSC के माध्यम से ई डिस्ट्रिक्ट का आईडी पासवर्ड मिल जाता है तो आप सभी वहाँ से भी अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे से समझ गए हैं। और हाँ, ई डिस्ट्रिक्ट आईडी लेने के लिए आपको किसी किसी को भी कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। यह आईडी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप सभी को मिलता है। अगर आपसे पैसे लेना ही होगा तो CSC आपके CSC वॉलेट से पैसे लेगी, ना कि आपको कैश देना होगा किसी को, ना ही आपको किसी और के थ्रू पेमेंट करना है। जब भी आपसे CSC चार्ज करेगी तो आपके CSC डिजिटल सेवा पोर्टल के द्वारा CSC वॉलेट से ही आपका पेमेंट कट किया जाएगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे से समझ गए हैं। और अगर आपके मन में कोई भी कन्फ्यूजन या डाउट है तो आप सभी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।